Got me like a Hellcat.
Presentation के बाद एमिर सबके सामने कहता है कि मैं ब्लूमिंग ब्यूटी से रिज़ाइन कर रहा हूँ और सारे नए जॉब के ऑफर्स एक्सेप्ट करूँगा। और ये सुनकर सब हैरान हो जाते हैं। और बाद में सब लोग बात कर रहे होते हैं जहाँ गुलदान इस बात का सारा ब्लेम एफसुन के ऊपर डाल देती है। वहीं दूसरी तरफ जानन एमिर को कॉल करके उससे पूछती है क्या तुम रिज़ाइन कर रहे हो और अब हम लोग आगे क्या करेंगे। एमिर कहता है मैं कहीं नहीं जा रहा, ये क्लिनिक मेरा है और तुम्हें क्या लगता है मैं इतनी आसानी से हार मान लूँगा, लेकिन अभी सबको यही सोचने दो कि मैं रिज़ाइन कर रहा हूँ। फिर काया भी एमिर के पास आकर उससे पूछते हैं कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, पार्टी में तुमने सबके सामने ये अनाउंस कर दिया और मैं तुम्हारी इस गलती को कभी माफ़ नहीं करूँगा। और एमिर भी उनसे नाराज़ होता हुआ कहता है कि इतनी सारी गलतियों में से ये एक और सही। बाद में एफसुन एमिर से बात करने जाती है जहाँ सब लोग लाइव सर्जरी देख रहे होते हैं और वहाँ जाकर उसे पता चलता है कि वो सर्जन अमेरिकन डॉक्टर अली कर रहे हैं और वो शाम को हमसे मिलने होटल भी आएंगे। और ये सुनकर एफसुन वहाँ से घबरा कर भाग जाती है और होटल में आकर बिन्नूर को इस बारे में सब बताती है। बिन्नूर कहती है अली वो तो तुम्हारा एक्स है ना, मगर वो अमेरिका में रहता है तो वो यहाँ क्या कर रहा है। एफसुन कहती है पता नहीं, लेकिन मेन बात यह है कि अगर वो यहाँ आ गया तो सबको पता चल जाएगा कि मैं एक सर्जन हूँ और मैंने अपनी स्टडी अमेरिका से की है। और ये बोलकर अपना बैग पैक करके वहाँ से जाने लगती है, मगर बिन्नूर उसे वहाँ से जाने के लिए मना कर देती है। और बाद में एफसुन एमिर से मिलने जाती है और उससे कहती है कि मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है, जल्दी आओ, मैं तुम्हारा वेट कर रही हूँ बार में। और बार में वेट करते टाइम डॉक्टर अली वहाँ आ जाते हैं और एफसुन को वहाँ देख लेते हैं और फिर उससे बातें करने लगते हैं। लेकिन एमिर को वहाँ आता देख एफसुन अली से कहती है कि एमिर के सामने तुम्हें ये प्रिटेंड करना होगा कि तुम मुझे पहले से नहीं जानते और मैं तुम्हें इस बारे में बाद में सब बता दूंगी। और फिर एमिर वहाँ आकर डॉक्टर अली से बात करता है और एफसुन का उनसे इंट्रोडक्शन कराता है और बताता है कि ये मेरी पार्टनर है और ये एक डर्मेटोलॉजिस्ट है, जिसे सुनकर अली हैरान हो जाता है क्योंकि उसे तो पता है कि एफसुन एक सर्जन है। और फिर अली और एमिर दोनों वहाँ से जाने लगते हैं, मगर एफसुन एमिर को रोक लेती है और उससे कहती है कि मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। ये सुनकर एमिर उससे कहता है कि ठीक है, लेकिन मुझे अभी अली से सर्जरी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछने हैं, तो इसीलिए हम शाम को रेस्टोरेंट में मिलते हैं डिनर के लिए। और ये बोलकर वहाँ से चला जाता है। और वहीं दूसरी तरफ गुलदान भी मिसेस सेरपिल को कॉल करके एमिर के रिज़ाइन करने के बारे में बता देती है और इसका ब्लेम भी एफसुन के ऊपर डाल देती है कि एफसुन की वजह से ही एमिर ये सब कर रहा है। और ये सुनकर मिसेस सेरपिल परेशान हो जाती हैं। और शाम को एफसुन तैयार होकर एमिर से मिलने जा रही होती है तो उसे रास्ते में अली मिल जाता है और वो उसे देखकर उसकी तारीफ़ करता है। फिर एफसुन उससे पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। अली उसे बताता है कि मैं सच जानने आया हूँ कि तुमने झूठ क्यों बोला और मुझे झूठ बोलने के लिए क्यों बोला, क्योंकि मुझे झूठ बोलना बिल्कुल भी पसंद नहीं है।
ये सुनकर एफसुन उससे कहती है कि मैं तुम्हें सब बता दूंगी, लेकिन अभी मुझे कुछ काम है। मगर अली उससे कहता है कि तुम्हें मेरे साथ डिनर पर चलना होगा, वरना मैं सब कुछ सच बता दूंगा और अब ये चॉइस तुम्हारी है कि तुम्हें क्या करना है। और ये सुनकर एफसुन डॉक्टर अली के साथ चली जाती है और एमिर को मैसेज करके बता देती है कि मैं तुम्हारे साथ डिनर पर नहीं आ सकती क्योंकि मुझे कुछ ज़रूरी काम है। और ये मैसेज देखकर एमिर का मूड ऑफ हो जाता है। फिर गुलदान भी एमिर को कॉल करती है और उससे बात करती है कि तभी वो एफसुन और डॉक्टर अली को वहाँ रेस्टोरेंट में देख लेती है। और ये देखकर वो एमिर को रेस्टोरेंट में आने के लिए बोलती है और उससे कहती है कि मुझे कुछ तुम्हें दिखाना है, इसलिए जल्दी आओ। वहीं बातें करते टाइम एफसुन भी अली को बताती है कि मैंने सर्जरी करना छोड़ दिया है और डर्मेटोलॉजी की पढ़ाई की है और यहाँ किसी को नहीं पता कि मैं एक सर्जन हूँ। और ये जानकर अली उससे पूछता है कि लेकिन तुमने मुझे सबसे ये क्यों छुपाने के लिए बोला कि मैं तुम्हारा एक्स हूँ? एफसुन कहती है क्योंकि सबको पता है कि तुम अमेरिका में रहते हो और मैं एक गांव में, तो इसीलिए प्लीज़ किसी को मत बताना। और वहीं सब रेस्टोरेंट में बैठे अली और एफसुन की इस मीटिंग को डिस्कस कर रहे होते हैं कि ये वर्किंग मीटिंग बिल्कुल नहीं लग रही। कि तभी एमिर वहाँ आ जाता है और गुलतान बातों बातों में एमिर को अली और एफसुन को दिखाती है, जिसे देखकर एमिर गुस्सा हो जाता है और आकर उन्हें कन्फ्रंट करता है, लेकिन अली बहाना बना देता है कि हम सर्जरी के बारे में बात कर रहे थे और ये सुनकर एमिर वहाँ से चला जाता है। और बाद में एफसुन एमिर से मिलने आती है और वहाँ आकर उससे पूछती है कि तुमने मेरी वजह से रिज़ाइन किया है ना? एमिर उससे कहता है कि मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि हर चीज़ तुम्हारी वजह से नहीं होती। एफसुन कहती है कि मुझे क्लिनिक में कोई इंटरेस्ट नहीं है, जैसे ही मिसेस परवीन अमेरिका से वापस आएंगी मैं यहाँ से चली जाऊंगी। एमिर एफसुन को बताता है कि मुझे तुमसे नहीं मेरे डैड से प्रॉब्लम है और पूछता है कि अली तुमसे क्या बात कर रहा था। एफसुन कहती है कुछ नहीं, बस ऐसे ही। बाद में एमिर कहता है कि अब हमारी पार्टनरशिप ख़त्म होने वाली है और तुम्हें मुझसे बहुत जल्दी छुटकारा मिलने वाला है। एफसुन कहती है वैसे भी तीन महीने बाद मैं यहाँ से चली जाऊँगी तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एमिर भी कहता है कि अब मेरा इससे कोई मतलब नहीं है, मैंने तो ऑलरेडी छोड़ दिया है, अब जो तुम्हारा दिल करे वो करो। फिर एफसुन एमिर से पूछती है कि सुबह तुमने मुझसे बोला था कि मिस्टर काया तुम्हारे डैड नहीं है, तो इस बात से क्या मतलब था तुम्हारा? एमिर कहता है कि ये प्रॉब्लम हमारे पास से रिलेटेड है और कहता है कि तुम कहती हो ना कि तुम माँ के प्यार के बिना बड़ी हुई हो, तो मैं भी बिना डैड के प्यार के ही बड़ा हुआ हूँ। और फिर दोनों होटल वापस आते हैं जहाँ एफसुन एमिर को कॉफ़ी के लिए पूछती है, लेकिन तभी अली वहाँ आ जाता है वाइन लेकर और ये देखकर एमिर वहाँ से चला जाता है और ये देखकर एफसुन भी अली पर गुस्सा करती है और वहाँ से अपने रूम में चली जाती है। अगले दिन सुबह काया अपने घर आते हैं जहाँ मिसेस सेरपिल उनसे कहती हैं कि तुम्हें करने वाला है, या तो वो क्लिनिक वापस आ जाए वरना हमेशा के लिए यहाँ से चला जाए। मिसेस सेरपिल कहती हैं वो कहीं नहीं जाएगा, वो बस तुम्हारी हरकतों की वजह से गुस्सा है और वो तुमसे सॉरी एक्सपेक्ट कर रहा है क्योंकि तुमने उसे सबके सामने सस्पेंड करके उसकी इंसल्ट की थी। काया कहते हैं तो उसे वेट करने दो क्योंकि मैं उससे कोई माफ़ी नहीं मांगने वाला। ये सुनकर मिसेस सेरपिल भी काया से कहती हैं कि ठीक है और उन्हें वार्न करते हुए कहती हैं कि अगर एमिर ने कहीं और जॉब कर ली तो तुम मुझे इसके बदले हमेशा के लिए खो दोगे। वहीं दूसरी तरफ एफसुन क्लिनिक आती है जहां वो अपने कैबिन में मिसेस परवीन को देख एफसुन उनसे कहती है कि एमिर की उसके डैड से कुछ प्रॉब्लम चल रही है, मैं मिस्टर काय से इस बारे में बात करूँगी। लेकिन मिसेस परवीन उसे मना कर देती हैं और कहती हैं कि ये उनका पर्सनल मैटर है, इसलिए हमें कोई और दूसरा रास्ता ढूंढना होगा उसे वापस लाने के लिए। फिर एफसुन जाकर स्टाफ मेंबर से बात करती है और उन सबसे कहती है कि हमें एक साथ मिलकर एमिर को यहाँ क्लिनिक में वापस लाना होगा और सब उसकी इस बात से एग्री करते हैं। बाद में एफसुन एमिर से मिलने सार्प के रेस्टोरेंट आती है और सबके साथ मिलकर एमिर को कन्विंस करने की कोशिश करती है, लेकिन एमिर वहाँ से चला जाता है। और उसके वहाँ से जाने के बाद सार्प एफसुन के पास आता है और एफसुन उससे पूछती है, क्या एमिर की कोई कमज़ोरी नहीं है? सार्प कहता है कि उसको पुरानी Turkish मूवीज़ बहुत पसंद है, लेकिन तुम उसे ये मत बताना कि मैंने ये तुम्हें बताया है। और फिर घर आकर एफसुन मूवी का अरेंजमेंट करती है और दोनों एक साथ बैठकर मूवी देखते हैं कि तभी डोरबेल बजती है, जहाँ एक डिलीवरी बॉय फ्लावर्स लेकर आता है एफसुन के लिए, जिस पर एक नोट लिखा होता है, hope to see you again from Ali. और ये पढ़कर एमिर वो फ्लावर्स डस्टबिन में डाल देता है और अंदर आकर एफसुन से बहाना बना देता है। फिर एफसुन एमिर से बात करके उसको कन्विंस करने की कोशिश करती है क्लिनिक वापस आने के लिए, लेकिन एमिर उसकी इस बात से एग्री नहीं करता और इसी वजह से एफसुन का ये प्लान भी फेल हो जाता है। और अगले दिन एफसुन एमिर को लेने उसके घर आती है और कहती है कि तुम्हारा मैंने कॉन्ट्रैक्ट देखा है और तुम ऐसे बिना नोटिस दिए जॉब नहीं छोड़ सकते, तुम्हें टू वीक्स तक कंटिन्यू करना होगा। और इसी वजह से एमिर क्लिनिक आ जाता है। और मिसेस परवीन भी एमिर के वापस आने की खुशी में एफसुन को कॉन्ग्रेचुलेट करती है कि तभी बिन्नूर वहाँ आकर बताती है कि एमिर वापस तो आया है लेकिन एक नए अवतार में, आओ आकर देखो। और नीचे आकर एफसुन जानन से पूछती है कि क्या हुआ। जानन बताती है कि एमिर ने सारी सर्जरीज कैंसिल कर दी हैं। एफसुन पूछती है लेकिन क्यों? जानन कहती है कि मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता। फिर एफसुन एमिर से आकर पूछती है कि तुम सर्जरीज क्यों नहीं कर रहे? एमिर बताता है क्योंकि मैं बस टू वीक्स के लिए ही यहाँ आया हूँ और सर्जरी के बाद पेशेंट को कुछ टाइम तक ऑब्जर्व करना होता है और मेरे पास इतना टाइम नहीं है, इसीलिए। ये सुनकर एफसुन कहती है इसका ये मतलब है कि तुम क्लिनिक तो आओगे लेकिन काम नहीं करोगे। एमिर कहता है तुमने ही तो बोला था ना आने के लिए, लो मैं आ गया और बाकी अब तुम्हारे ऊपर है। वहीं दूसरी तरफ मिस्टर काया भी क्लिनिक आते हैं और मिसेस परवीन से एफसुन को वापस भेजने की डिमांड करते हैं। ये सुनकर मिसेस परवीन कहती है इन सब में एफसुन की क्या गलती है, ये सब तो एमिर की ईगो की वजह से हो रहा है और हमने इस बारे में पहले भी बात की थी ना, जब तक एमिर अपनी ईगो को साइड नहीं करेगा हम उसे क्लिनिक हैंडओवर नहीं करेंगे। और उन्हें तसल्ली देते हुए कहती हैं कि तुम फिक्र मत करो, मैंने एक रास्ता ढूंढ लिया है एमिर को क्लिनिक में वापस लाने का। काया पूछते हैं वो क्या है? मिसेस परवीन कहती हैं कि तुम्हें भी बहुत जल्दी ही पता चल जाएगा। वहीं एमिर भी एफसुन से मिलने आता है और कहता है कि मैं जानता हूँ मैंने अपने पर्सनल इश्यूज़ की वजह से तुम्हें भी इन सब में इन्वॉल्व कर लिया है और अब इसीलिए मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि मैं जब तक यहाँ हूँ मैं तुम्हारा काम आसान कर सकूँ। एफसुन कहती है थैंक यू, लेकिन मैं ज़्यादा टाइम यहाँ नहीं रुकने वाली, यहाँ सब चीज़ें ख़राब होती जा रही हैं, यहाँ मेरे लिए कोई जगह नहीं है।
ये सुनकर एमिर उसे समझाता और कहता है कि तुम जानती हो मैं तुम्हें डेंजरस क्यों कहता हूँ। एफसुन पूछती है क्यों? एमिर बताता है क्योंकि तुम बहुत ब्रेव हो और तुम पूरी दुनिया से लड़ने की ताकत रखती हो, इसीलिए। एफसुन कहती है सिवाय तुम्हारे। तभी मिसेस परवीन का एमिर के फ़ोन पर मैसेज आता है और वो उन दोनों को नीचे आने के लिए बोलती हैं। फिर एफसुन एमिर से कहती है कि अब तुम जब दो हफ्ते तक यहाँ रुकने वाले हो तो तब तक हमारा कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होगा और ना ही हम एक दूसरे से कोई सीक्रेट रखेंगे। और एमिर भी एफसुन की इस बात से एग्री करता है। फिर दोनों एक साथ नीचे आते हैं जहाँ मिसेस परवीन सबको थैंक्स बोलती हैं और कहती हैं कि आप सबने मेरे पीछे से क्लिनिक को बहुत अच्छे से मैनेज किया और सारे अप्स एंड डाउन्स में एक दूसरे का साथ दिया। और एफसुन को भी थैंक्स बोलती हैं कि इतने कम टाइम में उसने इतने अच्छे से सब मैनेज किया। और फिर सबको बताती हैं कि आज से हमारे क्लिनिक में एक न्यू प्लास्टिक सर्जन काम करेंगे और अली को सबसे इंट्रोड्यूस कराती हैं और अली का नाम सुनकर एफसुन के होश उड़ जाते हैं।